छत्तीसगढ़ में गरीब परिवारों के लिए केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से राशन मुहैया कराने का काम किया जा रहा है। केंद्र सरकार के साथ राज्य सरकार भी इस प्रयास में है कि कोई भी गरीब भूखा न सोए, लेकिन ऐसे में जिन जिलों को राशन बांटने की ज़िम्मेदारी है, वह भी दीमक की तरह राशन को सफा चट करने की फिराक में है। ये तो गरीबों के निवाले पर डाका मारने वाली बात है। बलरामपुर ज़िले के शंकरगढ़ क्षेत्र में राशन घपले की बात सामने आई थी। इसका खुलासा होने के बाद पुलिस ने पंचायत सचिव और सहायक विक्रेता को गिरफ्तारी कर लिया है। बता दें कि शंकरगढ़ के भुवनेश्वरपुर में गरीबों को बांटे जाने वाले सरकारी राशन में गबन की बात सामने आई थी। इस केस में पुलिस ने पहले रिपोर्ट दर्ज की और उसके बाद इसमें एक्शन लेते हुए भुवनेश्वरपुर की ग्राम पंचायत सचिव और सहायक विक्रेता को गिरफ़्तार कर लिया है। इसके साथ ही फरार सरपंच की गिरफ्तारी को लेकर कोशिशें तेज कर दी गई हैं। साथ ही राशन में हुए इस घपले से सरकार को करीब साढ़े तीन लाख इकतालीस हज़ार रुपए का आर्थिक नुकसान पहुँचाया है। ग्राम पंचायत भुवनेश्वरपुर में कुल 126 राशन कार्ड धारकों को राशन बांटा गया, जबकि टू सिक्सटी नाइन राशन कार्ड धारकों को राशन नहीं बांटा गया था। सचिव और सरपंच सहायक पर मिलीभगत का आरोप लगा था। इस तरह गरीबों को मिलने वाले राशन पर डकैती की बात सामने आई है।
ये ग्राम पंचायत मुनेश्वरपुर थाना शंकरगढ़ की घटना है। दिनांक ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस को फूड इंस्पेक्टर शंकरगढ़ की लिखित रिपोर्ट पर से ग्राम पंचायत मुनेश्वरपुर के सरपंच, सचिव और सहायक विक्रेता के विरुद्ध में अंतर्गत धारा 420 409 आईपीसी के तहत एवं तीन सात एसी एक्ट के तहत मामला पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया था। विवेचना में अब तक दो आरोपियों की गिरफ्तारी हुई है, जिसमें ग्राम सचिव एवं सहायक विक्रेता भी सेल्समैन के विरुद्ध में सेल्समैन को गिरफ्तार कर लिया गया है और ग्राम सरपंच अभी फरार है, जिनकी गिरफ्तारी हेतु टीम गठित है, जल्दी उन्हें गिरफ्तार की जाएगी। लगभग तीन लाख समथिंग का घोटाला है जो उचित मूल्य दुकान में जो गड़बड़ी की आशंका, अनियमितता की आशंका पर कलेक्टर महोदय के द्वारा जो है निर्देशित किया गया था कि ग्राम पंचायत की उचित मूल्य दुकान की जाँच की जावे। तदनुसार मामला में गबन का आरोप साबित हुआ, जिसके आधार पर से मामला पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया है।